इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं एटम के बारे में एटम क्या होता है उसमें क्या-क्या चीजें इंपोर्टेंट होती है बेसिक नॉलेज जो आपको चाहिए वो सारा आपको इसमें मिल जाएगा लेट्स गेट स्टार्टेड मैटर से बात शुडू होती है क्योंकि chemistry क्या होती है chemistry is the study of matter तो matter क्या होता है जो भी हम हमारे असपास देखते हैं जो space घेड़ता है जिसमें mass होता है वो क्या होता है matter होता है इस matter की एक unit को atom कहा जाता है मतलब atoms होते हैं वो आगे जाके matter बनाते हैं पर वो directly matter को constitute नहीं करते हैं atoms molecules बनाते हैं उस molecule को overall matter कहा जाता है तो यह atoms होते क्या है यह atoms इसके बाद भी हमने divide किया तो confuse मत होना atoms एक proper unit होती है जो कि आपको normally आपको exist करती हुई दिख जाएगी ठीके तो यह atoms क्या है यह atoms होते हैं बहुर्स model of atom लेके चल रहे हम बहुर्स model of atom में उन्होंने बोला था कि atom क्या है atom एक nucleus से comprise किया हुआ है जिसके अंदर एक nucleus है और electrons उसके आसपास घूम रहे होते हैं nucleus के अंदर क्या होता है proton होता है और neutron होता है तो proton हो गया जिस पर positive charge है neutron जिस पर कोई charge नहीं है और electron जिसके आसपास revolve कर रहा है जिस पर negative charge है this is the overall atom ठीक है अब इसको देखते हुए हम यह जानते हैं कि proton और electron क्या होते हैं equal number में होते हैं मतलब जितने proton होते हैं उतने ही neutron होते हैं और अगर ऐसा है तो क्या होता है कि proton positive charge और electron का negative charge क्या हो जाता है कि ईलेक्टरॉक्चन हो अगर इसमें imbalance होता है तो क्या होता है इसके अन्दर आपको क्या मिलेंगे और ions का फरमिशन हो जाएगा ions का फॉमिशन हो जाएगा अगर electron कम हो गए तो protons जाएदा हो जाएगे तो positive i On बन जाएगा और ज्यादा हो गए तो नेगेटिव आयन बन जाएगा ठीक है अब एक्टम के वारे में हमको कुछ ऐसी वर्ड मिलते हैं कुछ ऐसी चीजे मिलती हैं जो हम डिसकस करना चाहते हैं सबसे पहला है अटॉमिक नंबर वाट इस अटॉमिक नंबर होता है नंबर इलेक्ट्रॉन का य जादे तर प्रोटॉन का माने तो जादा बेटर है क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं रियक्शन में इलेक्ट्रॉन का लेना देना होता है ठीक है तो प्रोटॉन को माने तो जादा बेटर है कि नंबर ऑफ प्रोटॉन जिता होता है उतना किसी वी चीज का अटॉमिक न नंबर है, atomic mass या atomic weight या mass नंबर क्या है, वो यह है कि जब आप proton और neutron को plus कर देते हो, मतलब overall nucleus में जो चीज हैं, उनको plus कर देते हो, तो क्या आजाता है, यह आजाता है आपका atomic mass, ठीक है, अब एक चीज आती है, valence electrons, valence electrons क्या होते हैं, जैसे यह shells दिख रहे हैं आपको, electron यहा पर दूसरा shell है, इस तरीके के shells होते हैं, इन shells में क्या होता है, कि सबसे बाहर वाले shell में जितने electron है, उसको हम क्या बोलते हैं, valence electron बोलते हैं, वर्ड आपको सुनने को मिला होगा बहुत बार, अब, next is, एक rule होता है, 288 rule कहा जाता है, जिसको कि, यह बताता है, कि किसी भी shell में highest number of electrons होने चाहिए कितने stability के लिए, तो जैसे अंदर वाले में 2 होते हैं, उसके बाहर वाले में 8 होते हैं, और यह complete नहीं होते हैं, तो dialektrons का क्या होती है, sharing होती है, और donation या acceptance होता है, उसको किस चीस के लिए, इसको complete करने के लिए, और इसी को octet rule कहा जाता है, कि, atom क्या चाहता है कि वो अपने इलक्ट्रॉंस को लेके देखे शेयर करके क्या करें इक्वल कर ले किसके इस टुएटेट रूल के हिसाब से ठीक है नेक्स चीज आती है अटॉमिक साइज अटॉमिक रेडियस यह क्या होती है एटम के पूरे साइज को हम क्या बोलेंगे अब यह एटमिक साइज बोलेंगे अटमिक रेडियस बोलेंगे अभी रेडियस उपर से नीचे जाने में परियोडिक टेबल में क्या होती है बढ़ती है फॉर एक्जामपल अपने पहला ग्रूप ले लिया sodium, lithium, potassium, rubidium, cizium ठीक हे? तो ये सतरीके से क्या हो रहा है? इसके अंदर क्या हो रहा है? इसके अंदर 600 तक size क्या हो रहा है? बढ़ रहा है. अब जैसे जैसे shell बढ़ते जाएंगे shell बढ़ते जाएंगे मतलब वोете जिसमें इलेक्ट्रों गुम रहा है वो बढ़ते जाएंगे तो ओविसली साइज बढ़ता जाएगा लेफ्ट से रेट जाने पर प्रोटों और इलेक्ट्रों बढ़ते हैं जब प्रोटों और इलेक्ट्रों बढ़ते हैं तो उनके बीच का एट्रैक्शन फोर्स भी बढ़त electronic configuration बताया जाता है, electrons किस तरीके से प्रेजेंट है, उसके पहले हमको जानना पड़ेगा, कि atomic orbitals क्या होते हैं, atomic orbitals होते हैं, S, P, D, और F, क्या होते हैं, जहां पर, atom के अंदर, electrons के होने की possibility, सबसे जादा होती है, उसे हम क्या बोलते हैं, atomic orbitals बोलते हैं, उसकी capacity क्या है, S में total 2 आ सकते हैं, P में 6 आ सकते हैं, D में 10 आ सकते हैं, F में 14 आ सकते हैं, तो इन में electrons को fully fill करके, क्या करना चाता है, कोई एक atom stable होना चाता है, तो इसकी एक series है, जो जलती है, 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D10, और आगे चलती जाती है, इस series को प्लीज याद कर लीजेगा, यह बहुत जादा important है, काम आए गया अगे, अब यह carbon है, जैसे for example, atomic number 6, atomic number 6 मतलब इसमें proton किते होंगे, 6, ठीके, अब इसमें हम इसके अंदर fill up करेंगे, तो यह हो जाएगा, 1S2, 2 हो गए, 2S2, 2 और हो गए, 2P, कितने 6 आ सकते हैं, पर इसमें कितने बज़े हैं 6 के साब से, 2, 2P2, वैसे ही 14 को fill करेंगे, तो यह तरीके से fill up होता है, इस तरीके से electronic configuration बनती है, अब हमने यह देख लिया, कि atom को octate बनाना होता है, तो वो क्या बना लेता है, molecule बना लेता है, जब 2 atom देख, दो से ज़्यादा atom जुड़ जाते हैं, bonding के थूँ, तो उसको आप क्या बोलोगे, molecule बोलोगे, ठीक है, ions, adding, removing of electrons, यह मैं बता चुकी हूँ पहले, ठीक है, इस तरीके से, atom क्या करते हैं, molecules या ions बनाते हैं, इसे related आपको अगर videos चाहिए, bonding से related या ions से related, तो यह आपको नीचर description में मिल जाएगी, एक और चीज़ है, जो हमने periodic table के बारे में बात करी थी, कि element, element क्या होता है, same type of atoms, एक जैसे atoms जब present होते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, element बोलते हैं, यह था पूरा description, एक basics of chemistry का भी एक video है, please check it out, and thank you for watching,